बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब को खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आपको मज़ेदार सा दूध वाला halwa बनाना सिखाती हूँ और इसके लिए मुझे 2 कप Sooji के चाहिए, 3 कप मिल्क के चाहिए, 1 कप Oil, कुछ नट्स क्रश किए हुए और 2 कप चीनी के। सबसे पहले हम एक पैन लेते हैं, उसमें Oil ऐड करते हैं, उसके बाद इसमें Sooji भी ऐड करते हैं और उसको कुछ देर के लिए हम भूनेंगे। अब इसको हम 3 से 4 मिनट्स के लिए मज़ीद भून लेंगे। अब इसको 4 से 5 मिनट के लिए मैंने भून लिया है। अब इसमें हम Doodh ऐड करेंगे। इसको हम चम्मच से हिलाते जाएंगे। जितना आप इसको लो फ्लेम पे बनाएंगे उतना halwa टेस्टी होगा। अब एक पैन में हम पानी लेंगे और उसमें Suger ऐड कर लेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि चीनी उसमें अच्छी तरह हल हो जाए। Sooji को हम लो फ्लेम पे हाफ आवर के लिए भूनेंगे। मीडियम ब्राउन से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए। पानी में हमारी चीनी अच्छी तरह मिक्स हो गई है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। माशाल्लाह से हमारी Sooji ब्राउन हो रही है। मैंने इसमें 3 कप Doodh के ऐड किए हैं, अगर आप चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। Sooji का कलर हल्का हल्का चेंज हो रहा है। आप इसे जितने लो फ्लेम पे बनाएंगे इतने ये माशाल्लाह से टेस्टी बनेगा। Sooji हमारी हल्की हल्की ब्राउन हो रही है। आप ये halwa सर्दियों में बना के रखें और सर्दियों को इंजॉय करें। Sooji का कलर आहिस्ता आहिस्ता लाइट ब्राउन होना शुरू हो गया है।
Sooji ने जो Oil अब पहले जो अपने अंदर जज़ब किया हुआ था, अब आहिस्ता आहिस्ता उसने छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हमारी Sooji का कलर देखें, अब तकरीबन ये रेडी होने वाली है। इसको थोड़ा सा और अभी करते हैं ब्राउन ताकि कच्चा ना रहे। हमारी Sooji माशाल्लाह से अब काफ़ी हद तक ब्राउन हो चुकी है। हम इसे 2 से 3 मिनट्स और अभी इसे भूनेंगे। अब Sooji हमारी ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे और साथ साथ हम इसे मिक्स भी करते जाएंगे। अब हम इसमें नट्स ऐड कर लेंगे। इसमें हमने नट्स भी ऐड कर लिए हैं। अब इसकी माशाल्लाह से आप लोग देखें, बहुत टेस्टी है ये halwa. आप ट्राई करें, माशाल्लाह से आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अब इसको थोड़ी देर हम मज़ीद भूनेंगे ताकि ये अपना Oil छोड़ दे, Oil जो है साइडों पे आ जाए। halwa ए को हम 4 से 5 मिनट्स तक और पकाएंगे। अब आप halwa ए को देखें, ये माशाल्लाह से अब तकरीबन बनने के करीब है। अब हमारा halwa रेडी हो गया है। आप फ्लेम को ऑफ कर दें और अब हम इसको एक सर्विंग बाउल में निकालते हैं। अब हम इसको सर्विंग बाउल में निकाल के आपके सामने पेश होते हैं। सर्विंग बाउल में अब हमने halwa निकाल लिया। अब कुछ नट्स हमने बचा के रखे हुए थे, वो इस पर डाल देते हैं। अब मज़ेदार सा halwa रेडी है। आप खाएं और इंजॉय करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।